जो मुझे दुख हो रहा है उसके बारे में आपको बताता हूँ पिछले काफी समय से एक महिने से ज़्यादा हो गया दिल्ली में प्रोटेस्ट चल रहा है महिना पहलवान धर्णे पर बैठी हुई है क्योंकि उनके साथ अन्याय हुआ है और पूरे देश के लोग उतका समर्शन कर रहे है आरोप जिन पर हैं वो सरकार के एक सामसद हैं गोंडा से बन बूसंट सरंग सिंग पूरी सरकार लगी है उनको बचाने के लिए मैं लंबे समय से वहां अंदोलन में था क्योंकि हमारे समानित लोगों ने अपनी मैनत की कमाई से ये रेली की विवस्ता की लंबे दो साथ महीने पहले लगब प्रोग्राम की डेट तैह हुई थी तब प्रोटेस्ट भी नहीं में सबसे बड़ा दुखिये हुआ कि आज पूलिस में सरकार के सारे पर उन बच्चियों को फूब पीटा जो महीला प्रोग्रेस्टर महां बैठी थी महीला पहलवान वहां बैठी थी वह पहलवान जिन्होंने देश में दुनिया में भारत का नाम रोशन किया उनको पीट मेरे मन में यह पीड़ा हो रही थी कि भाई मैंने उन बैनों से वादा किया था लेकिन आज मैं यहां हो और सरकार ने मेरी गयर मौजूद्धी का फाइदा अगर मैं वहां होता तो सरकार चाहे कितना जोड़ लगा लेती लेकिन बैनों को पीटने की हिमत नहीं कर पाती सरक लेकिन मुझे इस बात का दुख है क्योंकि मुझे यहां आना था आपने मैनत की थी आप जूटे थे आपके सम्मान का ख्याल लगना था वही उन बेहनों को दियावा वचन भी मेरे याद है मुझे आज इतनी तकलीफ हो रही है कि आप देख रहे होंगे मज मैं तब मीने में हुआ कि नहीं हो जो किसान आ रहे थे उनको अरेस्ट कर लिए कके पत्था लगा दिये काटे लगा दिये कही ऐसे लाप JFshirt दिया मेरा वंच सच में नहीं हो रहा था कि महनूं एक हमन् Burn से हाज जोड़के चला जाता क्योंकि मैं आपके बीच्टों बाद में प्या जाओंगा लेकिन जहां बैन बेटी के सम्मान की बात और माँ चंशे का राजाद ना हूँ तो इस बात को साथ मेरा जमीर मेरा मंद फिकार ना कर पाए तो यह दर्थ मुझे था अब आपके बतान सब्सक्राइब कर दिमाद करा जोड़ेगा तो मैं जल्दी वहां लोटूँगा उनके बीच और फिर से वांदोरन वहीं चलेगा और वांदोरन हम लोग जीतेंगा